ओम नमः शिवाय। हम दर्शन करेंगे श्रीकंठेश्वर महादेव। ये karnatak के मैसूर से 18 किलोमीटर दूरी पे ये कावेरी नदी के उपनदी कपिल नदी के तट पर है। और ये श्रीकंठेश्वर महादेव समुद्र मंथन में जब हालाहल निकलता है, जहर निकलता है, वो धारण करे थे महादेव। करे बाद हरिद्वार में नीलकंठ महादेव मंदिर जैसा है, यहाँ भी वो विष को धारण करने के बाद थोड़ी देर यहाँ विश्राम करे थे, इसलिए इसको श्रीकंठेश्वर महादेव बोलते हैं। और जैसा नीलकंठ बोलते हैं अपन, इनकी भाषा में ये लोग नंजुडेश्वर बोल के बोलते हैं, तो nanjudeshwar mahadev भी बोलते हैं। तो नंजुडेश्वर के नाम से यहाँ का गांव का नाम भी नंजनगुड़ पड़ा है। तो ये नंजनगुड़ में स्थित है श्रीकंठेश्वर महादेव। और यहाँ पे बगल में ही परशुराम जी का भी मंदिर है, क्योंकि परशुराम जी मातृहत्या का दोष का निवारण करने के लिए या तपस्या करके शिव जी को प्रसन्न करे थे, ये भी मान्यता है। और ये श्रीकंठेश्वर महादेव के दर्शन करने से जिनकी नेत्रों का, आंखों का समस्या होता है, वो बिल्कुल ठीक हो जाता है, यहाँ का मान्यता है। ओम नमः शिवाय।